नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो मित्र आज हमसे नए जुड़े हैं उनके लिए एक सूचना है। यदि वह टेलीग्राम पर किसी ऐसे ग्रुप की तलाश में है जहां पर सभी विषय का प्रतिदिन टॉपिक वाइज टेस्ट होता हो, तो अब उनको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। Reeducation IAS academy के टेलीग्राम ग्रुप पर सोमवार से शनिवार तक रोजाना शाम चार बजे आपका प्रत्येक विषय का टॉपिक वाइज टेस्ट होता है और यह टॉपिक आपको टेस्ट से पहले बता दिया जाता है, जिससे आप उसका अच्छे से रिवीजन कर सकें। और टेस्ट देने के तुरंत बाद आपको उस टेस्ट का वीडियो सोल्यूशन मिल जाता है, जिसमें उस टेस्ट की विस्तृत व्याख्या होती है। यदि आप इस टेस्ट से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके आप हमसे जुड़ सकते हैं और प्रतिदिन आके टेस्ट दे सकते हैं। तो चलिए, आज आपने जो टेस्ट दिया है उसकी व्याख्या करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताई जाती है वह क्या कहलाता है। ये पूछ रहा है जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता, मतलब जिसकी विशेषता बताई जाती है, ऐसे एक शब्द में कहें तो जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको क्या कहते हैं, तो उसको आप कहते हैं विशेष। जैसे अगर मेरी विशेषता बताई जा रही है तो मैं विशेष है, ठीक है। और मेरी विशेषता क्या है, ठीक है। अगर मेरी विशेषता बताई जाए कि हाँ अभिषेक काला है, तो काला क्या हो गया, विशेषण हो गया, ठीक है। तो जिसकी विशेषता बताई जाती है वो विशेष हो गया। अगर जो विशेषता बताता है वो विशेषण हो जाता है। अगर विशेषण का भी विशेष विशेषता बताई जाए तो हो जाता है पराविशेषण। जैसे कहा जाए कि अभिषेक बहुत काला है तो बहुत क्या हो जाएगा, पराविशेषण हो जाएगा, ठीक है। तो विशेष क्या हुआ, अभिषेक हुआ। विशेषण क्या हुआ, काला होना उसका, ठीक है। और पराविशेषण क्या हुआ, बहुत बहुत जगह लग गया तो वो विशेषण की विशेषता बता रहा है तो पराविशेषण हो गया। और यहाँ पे क्रिया विशेषण क्या होता है, जब किसी क्रिया की विशेषता बताई जाती है, ठीक है, जब किसी क्रिया की विशेषता बताई जाती है तो वहाँ क्या हो जाता है, वह क्रिया विशेषण हो। जैसे बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, होना क्या है, होना एक क्रिया है। अब क्रिया की विशेषता बताई जा रही है कि ज़्यादा हो रही है, ठीक है, ज़्यादा क्या हो जाएगा आपका विशेषण हो जाएगा। लेकिन बहुत ज़्यादा हो रही तो बहुत क्या हो जाएगा, पराविशेषण हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपने इसके चारों ऑप्शन देखे, आपको समझ में आ गया, मैंने अपना एग्जाम्पल दिया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विशेष। जिस संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताई जाती है उसे विशेष कहते हैं, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि कितनी नाव में कितनी बार रचना को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है। कितनी नाव में कितनी बार इसको दिया गया था ज्ञानपीठ पुरस्कार। हम ये जानते हैं ये किसकी रचना है, तो ये हमारी है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यानंद अज्ञेय, जिनको एक शब्द में कहा जाता है अज्ञेय। अज्ञेय की एक रचना है कितनी नाव में कितनी बार, और इसको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला उन्नीस सौ उन्यासी में, वन नाइन सेवन नाइन ईस्वी में, ठीक है, उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्न विकल्पों में से सही वाक्य चुनिए, ठीक है, इसमें से सही वाक्य क्या है? हमें परस्पर प्रेम से रहना चाहिए, ठीक है, यही वाक्य आपका सही है, क्योंकि अगर और ऑप्शन आप देखेंगे, हमें परस्पर से प्रेम में गलत है, हमें परस्पर में प्रेम से ये भी गलत है, हमें परस्पर में प्रेम, तो सब गलत है। पहला ही ऑप्शन हमारा क्या है, सही है, ठीक है। कारक चिन्ह कहाँ लग रहा है, कहाँ प्रयोग करना चाहिए, आप इस सब का ध्यान रखेंगे तो ऐसे प्रश्न गलत नहीं होंगे। ये जो टेस्ट आप जिसका सोल्यूशन देख रहे हैं ये यूपीएसआई का प्रीवियस ईयर पेपर है। कुल 40 प्रश्न यूपीएसआई के हिंदी के पूछे जाते हैं, जिनमें से मैंने महत्वपूर्ण 25 प्रश्नों को लिया है, क्योंकि बाकी के प्रश्न इतने आसान थे कि आप सब कर ले जाते हैं, तो उनको मैंने हटा दिया है। महत्वपूर्ण 25 प्रश्नों को मैंने इसमें संकलित किया है, ठीक है। भगवान शब्द का स्त्रीलिंग शब्द दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? पूछ रहा है भगवान का स्त्रीलिंग क्या होता है? भगवान का स्त्रीलिंग होता है भगवती, ठीक है, भगवती, ठीक। पहला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। भगवान का अगर स्त्रीलिंग होगा भगवती होगा, ठीक है, भाग्यवती या भाग्नि या भाग्यवान नहीं होगा, ठीक है। हिंदी फिल्मों में भाग्यवान कहा जाता है ना, भाग्यवान नहीं है, भगवती, भगवती प्रसाद। अगला प्रश्न हमारा है कि जहां उपमा अलंकार का सौंदर्य अर्थ में निहित हो वहां कौन सा अलंकार होता है, ठीक है। देखो अलंकार कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के, शब्दालंकार, ठीक है, अर्थालंकार, उभयालंकार। जब किसी शब्द की सौंदर्य उसके अर्थ में निहित हो, जैसे कोई वाक्य कहा गया है उसका सौंदर्य उसके अर्थ में निहित हो, तो वहां पे आपका हो जाता है अर्थालंकार। और उपमा अलंकार क्या है? उपमा अलंकार एक प्रकार का अर्थालंकार ही है, ठीक है। उपमा अलंकार एक प्रकार का अर्थालंकार है। शब्दालंकार की बात करें तो शब्दालंकार में आपका आ जाता है अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास के खुद पांच भेद हैं। फिर यमक अलंकार, ये भी क्या है, शब्दालंकार का भाग है, ठीक है। अनुप्रास, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति, ठीक है, ये सब क्या है, शब्दालंकार। अर्थालंकार की बात करें तो अर्थालंकार के प्रकार तो बहुत है, सौ से ज़्यादा प्रकार के हैं, लेकिन उसमें जो महत्वपूर्ण है उसमें उपमा अलंकार, ठीक है, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, ठीक है, प्रतीप अलंकार, व्यतिरेक अलंकार, ठीक है, ये सब यूपीएसआई में पूछे जा चुके हैं, ठीक है, इनके बारे में आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि जहां किसी बात किसी और पर डालकर कही जाए वहां कौन सा अलंकार होता है, ठीक है। जहां किसी बात को किसी और पे डालकर की कही जाए वहां पे आपका होता है अन्योक्ति अलंकार, ठीक है, वहां पे आपका होता है अन्योक्ति अलंकार, ठीक है। अन्योक्ति अलंकार की जैसे अगर हम कोई उदाहरण ले, जैसे अली कली ही सौ बिंध्यो आगे कौन नहीं, जैसे ये है कि नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास एकाल, अली कली ही सौ बिंध्यो आगे कौन हवाल। यह प्रश्न क्या है आपके प्रीवियस ईयर पेपर में कम से कम तीन से चार बार आया, ठीक है। ये बार बार ये इसमें पूछा गया है कि इसमें कौन सा अलंकार है, इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा अन्योक्ति। या इस दोहे में बिहारी भ्रमर को प्रताड़ित करने के माध्यम से, वे प्रताड़ित तो भ्रमर को कर रहे हैं, उसके माध्यम से राजा जयसिंह की काम लोलुपता पर भी व्यंग्य कर रहे थे, ठीक है। तो जब किसी दूसरे, किसी को कोई बात कहनी हो लेकिन वो बात किसी दूसरे पे कहो लेकिन वो सामने वाला समझ जाए, तो वहाँ पे क्या होगा, अन्योक्ति अलंकार होगा, ठीक है। इनमें से कौन सी कृति कवि सूरदास की नहीं है, ठीक है। सूरदास की इसमें से कौन सी कृति नहीं है, तो साहित्य लहरी, सूर सागर, सूर सरावली, ठीक है, ये तीनों के तीनों सूरदास की रचनाएं हैं, ठीक है। ये तीनों रचनाएं किसकी, सूरदास की। लेकिन सुंदर विलास ये सूरदास की रचना नहीं है, सुंदर विलास सुंदरदास की रचना, ठीक है, सुंदर दास की रचना है। अगला प्रश्न हमारा है कि निष्कवच उपन्यास किस लेखक की कृति है, ठीक है। आप देखेंगे यूपीएसआई की परीक्षा में कम से कम चार प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें या तो किताब का नाम दिया दे दिया जाएगा, लेखक पूछा जाएगा, या तो लेखक का नाम दिया जाएगा, उससे संबंधित किताब का नाम पूछा जाएगा। ये सभी किताब वही हैं जिनको किसी ना किसी प्रकार से कोई ना कोई पुरस्कार मिला है। तो ये ऐसा नहीं कि आपको सभी किताबें याद रखनी है, जिन किताबों को कोई ना कोई पुरस्कार मिला हो, चाहे भारत भारती, चाहे ज्ञानपीठ, ठीक है, चाहे कोई भी पुरस्कार ऐसा हो जो मिला हो, तो आप उसको जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कम से कम चार प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ठीक है। निष्कवच उपन्यास किस लेखक की कृत है, तो निष्कवच लिखा था राजी सेठ ने, ठीक है। पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, राजी सेठ का है निष्कवच, ठीक है। और शिवानी, शिवानी की सबसे महत्वपूर्ण है आमादेर, ठीक है। कृष्ण कली, आमादेर, भैरवी, विष कन्या, ये शिवानी की कृतियां हैं। अगर कृष्णा सोबती की बात करें तो इनकी जो कृति है मित्रों मरजानी, समय सरगम, सूरजमुखी अंधेरे के, ये क्या है, कृष्णा सोबती की रचनाएं हैं। और अमृता प्रीतम की रचनाएं अगर देखें तो रसीदी टिकट और पिंजर, ये अमृता प्रीतम की है। तो ये सब याद रखिए, क्योंकि क्या पूछा जाए पता नहीं, लेकिन उन्हीं पे ज़्यादा फोकस करिएगा जिसको कोई ना कोई अवार्ड मिला हो, ठीक है। पुराने चावल मुहावरे का सही अर्थ दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? पुराना चावल का अर्थ होता है अनुभवी, ठीक है, अनुभवी। पुराने चावल का सही अर्थ होता है अनुभवी, ठीक है, ये हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। कहा जाता नहीं कि ये तो पुराने खिलाड़ी हैं, उसी प्रकार ये पुराना चावल, पुराना चावल मतलब किसी आदमी को कहा जाएगा ये पुराना चावल है तो इसका अर्थ ये निकला ये अनुभवी है, ठीक है, इसने ठंडी गर्मी बरसात सब देखा है। तो पुराने चावल मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा, अनुभवी।
अंचल किस साहित्यकार का उपनाम? देखिए कम से कम तीन चार तो अभी तक आ चुके हैं, ठीक है। अंचल किस साहित्यकार का उपनाम है, यहाँ पूछा गया है उपनाम, तो यह उपनाम है रामेश्वर शुक्ल का, ठीक है। रामेश्वर शुक्ल का ये को क्या कहा जाता था? अंचल, ठीक है, अंचल कहा जाता है रामेश्वर शुक्ल को। हरिवंश राय को बच्चन कहा जाता था, ठीक है, उनको बच्चन नाम से जाना जाता था, ठीक है। बालकृष्ण शर्मा को कहा जाता था नवीन, ठीक है, बालकृष्ण शर्मा को नवीन नाम से जाना जाता था। अगला हमारा प्रश्न है, बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है। देखिए यही एग्जाम्पल मैंने दिया था ना, इस वाक्य में ज़्यादा शब्द क्या है, यहाँ पे ज़्यादा क्या है, वो क्रिया विशेषण है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा क्या है, होने की विशेषता बता रहा है, तो होना क्या है, क्रिया है। क्रिया की जो विशेषता बताएगा वो क्रिया विशेषण, उसकी विशेषता जो बताएगा वो हो जाएगा पराविशेषण। तो ज़्यादा क्या है, क्रिया विशेषण है, बहुत क्या है, पराविशेषण है, ठीक है। आप इस प्रकार याद रखिएगा, जिसकी विशेषता बताई जाती है विशेष हो जाता है, ठीक है। होने की विशेषता बताइए तो होना क्या हो जाएगा, विशेष हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से केहरी शब्द का समानार्थी कौन सा है, ठीक है। केहरी शब्द का समानार्थी पूछा है, तो केहरी को शब्द को हम लोग किससे जब समझते हैं, सिंह से, ठीक है। सिंह का अर्थ होता है केहरी, और सिंह को और क्या कहा जाता है, केसरी भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा सही। मतंग किसे कहा जाता है, मतंग हाथी को कहा जाता है, ठीक है। कपि बंदर को कहा जाता है, ठीक है। हरिण हिरन को कहा जाता है, केसरी सिंह को। तो ये हमारा दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, दिए गए विकल्पों में से भर्ता का स्त्रीलिंग शब्द पहचानिए, ठीक है। स्त्रीलिंग पुल्लिंग से भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो आप इसी को भी देख लीजिएगा, क्योंकि कुछ ऐसे हैं जो क्या है, अपवाद हैं। अपवाद को आप जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से प्रश्न आएंगे, ठीक है। मैं बाद में आप लोग को जब परीक्षा नज़दीक आएगी या जब भी मुझे समय मिलेगा आपको इनका एक छोटा सा संकलन दे दूंगा, जिससे आपको याद करने में आसानी हो। तो भर्ता का स्त्रीलिंग सही होता है भर्तृ, इसमें त्रा, ठीक है, त्रा त्रिशूल वाला त्रा रहेगा, ठीक है। ये ऑप्शन आपका चौथा वाला सही है। हमारा अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर प्रस्तुत वाक्य को पूर्ण कीजिए, ठीक है। एक वाक्य दिया गया है जिसमें कुछ डॉट डॉट निशान दिए गए हैं। ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबेल पुरस्कार मिलने के डॉट डॉट में ब्रिटिश समाचार पत्रों में मिश्रित डॉट डॉट हुई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, तो यहाँ पे भरा जाएगा आपका रविंद्रनाथ ठाकुर को नोबेल पुरस्कार मिलने के संबंध में, ठीक है, संबंध में ब्रिटिश समाचार पत्रों में मिश्रित प्रतिक्रिया हुई, तो चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो यदि आप अच्छे से कोई चीज़ पढ़ रहे हैं तो आपको ये सब क्वेश्चन हल करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, पढ़ते समय थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और आप सबसे निवेदन है कि वीडियो को आप लोग पूरा देखिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए।
तथा यदि आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक करिए, नहीं अच्छा लगा डिसलाइक करिए। डिसलाइक लेकिन करने के बाद आप कमेंट कीजिए क्या आपको अच्छा नहीं लगा, हम भी थोड़ा जान पाए, अपने अंदर सुधार ला सकें। ठीक है, सागर सा गंभीर हृदय हो, गिरसा ऊंचा हो जिसका मन, इस वाक्य में कौन सा अलंकार है? देखिए जहाँ पे आपको सा, सी, से, सम, समान ये सब दिख जाए, ठीक है, वहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाता है? उपमा अलंकार हो जाता है। ठीक है, वहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा? उपमा अलंकार हो जाएगा। तो इसमें पूछा क्या है, इस वाक्य में कौन सा अलंकार है? तो इस वाक्य में आपका कौन सा अलंकार है? उपमा। उपमा अलंकार की अगर बात करें उसमें क्या होता है, एक उपमेय होता है, दूसरा उपमान होता है। ठीक है, एक होता है आपका साधारण धर्म, एक होता है, एक होता है वाचक शब्द। तो इन सबसे मिलके क्या बनता है, वो एक उपमा अलंकार होता है। इसमें क्या कहा जाता है, किसी चीज़ की तुलना किसी दूसरे अच्छे चीज़ से की जाती है। ठीक है, जैसे कहा सीता जी का मुख चंद्रमा के समान है, तो समान उनके सीता जी के मुख की तुलना किससे की जा रही है? चंद्रमा से की जा रही है और तुलना की जा रही है। ये नहीं कहा जा रहा है कि सीता जी का मुख चंद्रमा है। अगर ऐसा कहा जाता तो यहाँ उपमा ना होके रूपक अलंकार हो जाता। ठीक है, अगर ये कहा जाता सीता जी का मुख चंद्रमा है, ठीक है, आप शेर हो, तो मेरी तुलना शेर से नहीं की जा रही है, मुझे ही शेर बना दिया जा रहा है, तो यहाँ पे आपका रूपक अलंकार हो जाएगा। लेकिन आपका आप शेर के समान हो तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा उपमा अलंकार। ठीक है, यहाँ हो जाएगा उपमा अलंकार। अगला प्रश्न हमारा है, जंगल जहाँ शुरू होता है उपन्यास के रचयिता हैं। तो जंगल जहाँ शुरू होता है उसके रचयिता हैं संजीव जी। ठीक है, जंगल जहाँ से शुरू होता है उसके रचयिता हैं संजीव। ठीक है, इनकी और रचनाएं अगर देखें तो किशनगढ़ के अहेरी, ठीक है, धार, सूत्रधार, सर्कस, ये सब संजीव जी की और भी रचनाएं हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्न विकल्पों में से सही वाक्य पहचानिए। पद्मावत के रचयिता कबीर हैं, गलत है। पद्मावत के रचयिता बिहारी हैं, ये भी गलत है। ठीक है, पद्मावत के रचयिता जायसी हैं, ठीक है, ये बात आपकी सही है। पद्मावत के रचयिता मलिक मोहम्मद जायसी हैं। ठीक है, ये पद्मावत, अखरावत, ठीक है, ये सब मलिक मोहम्मद जायसी की रचनाएं हैं। साखी शब्द रामायणी, ठीक है, जो बीजक में संकलित किया गया, ये कबीरदास की रचनाएं हैं। ठीक है, तुलसीदास रामचरितमानस इन्होंने लिखा था। ठीक है, अगर पूछा जाए संपूर्ण रामायण किसने लिखा था तो लिखा था वाल्मीकि ने, लेकिन रामचरितमानस तो तुलसीदास ने लिखा था। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है कि किस कवि को सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ठीक है, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से इनमें से सुमित्रा नंदन पंत जी को, ठीक है, सुमित्रा नंदन पंत जी को सम्मानित किया गया सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से। ठीक है, इनकी रचना एक थी लोकायतन। ठीक है, इनकी रचना एक थी लोकायतन। लोकायतन के लिए इनको सुमित्रा नंदन पंत जी को सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, जहां अनेक व्यंजनों की एक बार स्वरूपता, ठीक है, जहां अनेक व्यंजनों की एक बार स्वरूपता व क्रमशः, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया है, उसको आप देख लीजिए, स्वरूपता हवा नहीं होगा, यहाँ केवल होगा वा, ठीक है, स्वरूपता व क्रमशः आवृत्त हो, ठीक है, वहाँ कौन सा अलंकार होता है? तो वहाँ पे आपका होता है छेका अनुप्रास, ठीक है, छेका अनुप्रास। अनुप्रास अलंकार की अगर बात करें तो अनुप्रास अलंकार के कितने भेद होते हैं? पांच भेद होते हैं, ठीक है। एक हो जाएगा आपका छेका अनुप्रास, ठीक है, दूसरा हो जाएगा आपका वृत्त्या अनुप्रास, तीसरा लाटा अनुप्रास, फिर श्रुत्या अनुप्रास और अंत्यानुप्रास। जो छेका अनुप्रास होता है वहाँ पे एक वर्ण की आवृत्ति एक बार होती है, ठीक है, जैसे रहीमन रहीला की भली, ठीक है, इसमें रा रा एक बार, रा की आवृत्ति एक बार हुई तो ठीक है, यहाँ पे छेका अनुप्रास हो गया। वृत्तिया में क्या होता है, एक से अधिक बार होती है, जैसे तरिन तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए, यहाँ आप क्या देख रहे हैं, यहाँ ता की आवृत्ति एक से अधिक बार हो रही है। लाटा में क्या होता है कि पूरा वाक्य ही क्या होता है, एक से अधिक बार आता है। जैसे अगर हम आप, आपको एग्जाम्पल दें, हमको लिखे हैं कहाँ, हमको लिखे हैं कहाँ, हमको लिखे हैं कहाँ, कहन सब सखिया लिखी। तो जब वो पत्र लेके आए थे, क्या नाम है, तो नाम भूल रहा है, तो सभी ब्रजवासी की जो ब्रजवासिनी थी वो पूछ रहे कि भगवान श्री कृष्ण ने हमारे लिए क्या लिखा है। तो ये, ये दोहा, ये वाक्य उसी समय का है। तो इसमें क्या है, पूरा वाक्य हमको लिखे हैं कहाँ, हमको लिखे हैं कहाँ, एक से अधिक बार आ रहा तो यहाँ पे लाटा अनुप्रास हो जाएगा, ठीक है। श्रुत्या की बात होती है जहाँ अंतिम वर्ण मिले, ठीक है, जहाँ पे अंतिम वर्ण मिले तो वहाँ पे हो जाएगा श्रुत्या अनुप्रास अलंकार। जैसे कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात, तो यहाँ पे क्या है, ता वर्ण कई बार आ रहा है, ठीक है, लेकिन ता कहाँ आ रहा है, अंत में आ रहा है, ठीक है, ता अंत में आ रहा है, इसकी तरह पहले नहीं है। तरिन तरुजा तट तमाल ता पहले आ रहा था तो वृत्या हो गया, लेकिन कहत नटत रीझत खिजत में ता अंत में आ रहा है तो यहाँ पे श्रुत्या हो गया, ठीक है। अंत्या में क्या होता है कि जो पूरा दोहा या कुछ भी पंक्ति होती है उसका जो अंत में होता है वो बराबर वो समान होता है, जैसे हर पंक्ति का अंतिम वर्ण समान हो। जैसे नाथ शंभु धनु मंजनी हारा, नाथ शंभु धनु भंजनी हारा, होई है कोई एक दास तुम्हारा, इसमें हारा हारा दोनों के क्या है, समान है, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा अंत्यानुप्रासी। तो ये हो गया आपके अनुप्रास अलंकार के पांचों भेद की विस्तृत व्याख्या। तो यहाँ पे आपका कौन सा अलंकार हो जाएगा, यहाँ पे आपका हो जाएगा छेकानुप्रास अलंकार, ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्राचीन भारतीय आर्य भाषा कौन सी है? तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा हमारी कौन है? वैदिक संस्कृत, ठीक है, ये हमारी वैदिक संस्कृत है। अगला प्रश्न है, गर्व करना विकल्पों में से दिए हुए में से किस मुहावरे का अर्थ है? गर्व करना का मतलब क्या होता है? ऐंठ कर चलना, ठीक है, जिसके अंदर गर्व हो जाता है, घमंड हो जाता है, तो सीधे नहीं चलता, ठीक है, वो ऐंठ के चलता है, किसी से सीधे मुंह बात भी नहीं करता, ठीक है। तो गर्व करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? ऐंठ कर चलना, या पहला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो मुहावरे लोकोक्तियाँ से भी प्रश्न आ रहे हैं, तो आप यूपीएसआई के लिए आप कम से कम इसमें 10 से 12 टॉपिक से प्रश्न आ रहे हैं। आप सभी टॉपिक को आप अपने पास ऐसी बुक रखिए जिस सब कुछ हो और उसको पढ़िए और आके प्रतिदिन आके टेस्ट दीजिए, जिससे आपका ये सब टॉपिक अच्छे से तैयार हो जाए, आप अच्छे नंबर हिंदी में ला सके, क्योंकि हिंदी सबसे आसान वहाँ पे पड़ जाती है। गुड़ ना दें गुड़ की डाट डाट, इस लोकोक्ति उचित विकल्प से पूर्ण कीजिए। तो अगर इस लोकोक्ति को देखा जाए तो इसको इस प्रकार कहा जाता है कि गुड़ ना दें गुड़ की सी तो बात, गुड़ सी बात तो करें। मतलब आप पीने के लिए, जैसे मैं आपके घर आऊं तो आप पानी दें, पानी में गुड़ ना दें, लेकिन कम से कम गुड़ की सी बात तो करो, कि मतलब अच्छी बात करो, ऐसा ना रहे कि हम आपके घर जाएं आप जाके कहीं और बैठो या हमें डांट डांट के बात कर रहे हो। तो उसीलिए ये लोकोक्ति कही गई है कि आप गुड़ ना दें लेकिन गुड़ की सी बात तो करो, ठीक है, बात करें तो इसका हो जाएगा आपका गुड़ सी तो गुड़ सी बात तो करें, तीसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, कल शायद परीक्षा परिणाम घोषित हो, इस वाक्य में कौन सा काल प्रयुक्त हुआ है? काल की बात अगर हम करें तो काल कितने प्रकार के होते हैं? एक मिनट, काल कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के, भूतकाल, ठीक है, वर्तमान काल, भविष्य काल। वर्तमान काल पांच प्रकार का होता है, भूतकाल जो होता है हमारा छह प्रकार का होता है, भविष्य काल आपका तीन प्रकार का होता है। भविष्य काल में एक समान भविष्य काल, दूसरा संभाव भविष्य काल और एक हेतु हेतुमद भविष्य काल। तो कल शायद परीक्षा परिणाम घोषित हो तो कल की संभावना है, तो यहाँ पे होगा संभाव भविष्य काल। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस सही शब्द चुनिए। तो सही शब्द इसमें कौन सा है कि पुनर्जागरण, तीसरा, ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही है, ठीक है, पुनर्जागरण आपका सही है। दिए गए विकल्पों में से गोष्ठी का पर्यायवाची शब्द क्या है? मतलब गोष्ठी को और क्या आप कह सकते हैं? तो गोष्ठी क्या होती है? सभा होती है, ठीक है, सभा को हम क्या कहते हैं? गोष्ठी कहते हैं। तो हमारा ये ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रकार आज आप लोगों ने जो टेस्ट दिया उसके सभी प्रश्नों की विस्तृत व्याख्या हो गई है। आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को आप अपने तक ना रहने दें, अपने दोस्तों में शेयर करें, वीडियो को पूरा देखा करिए, इससे आपके ज्ञान में वृद्धि ही होगी, ठीक है। और आज के लिए इतना ही। अब कल जो टेस्ट होगा उसकी व्याख्या कल करेंगे। चलते हैं, नमस्कार, धन्यवाद।